बॉलिवुड में जब कभी हीरो ने किसी फिल्म में विलन का रोल निभाया है तो उसे भी खुब सुर्ख्यां बटोरी है बड़े पड़े पर नेगेटिव रोल निभाने पर एक्टर्स ने अपने रोल के साथ साथ लुक्स में भी एक्सपेरिमेंट किया है फिर चाहे रनवीर कपूर का एनिमल का किरदार हो शारुप खान का डर का किरदार हो या फिर संजे दद का कांजा चीना का रोल हो तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे एक्टर्स के बारे में जिन्होंने फिल्मों में किया है डार्क रोल सबसे पहले बात करें इस वक्की सबसे चर्चित फिल्म एनिमल की तो आपको बता दें कि इस फिल्म में रनवीर कपूर में लीड रोल में है एनिमल फिल्म की कहानी बाप बेटे के रिष्टे पर है एनिमल में शुरू से लेकर आखरी तक रमीर कपूर ही छाय हुए है इसमें उनका एक्शन अंदाज बहुत ही बहतरीन है जो कि उनकी बाकी हर फिल्मों के रोल से काफी अलग है अब भहिएंब बात करें संदीब बागा रेडी के डिरेक्शन में बनी फिल्म कभीर सिंगी जिसमें आक्टर शाहिद का पूर नेक सिर्फिल आशिक का किर्दार निभाया है इस फिल्म में शाहिद एक डॉक्टर के रूल में दिखे थे जो अपनी गल्फिंड से बे इंतहा महबत करता है इसके आगे बात करें किंग खान की तो हो ऐसे अभिनेता हैं जिन्होंने हीरो के अलावा बड़े परदे पर विल्न का किर्दार भी नेभाया है शारुक ने 1992 में दिवाना फिल्म से अपने करिया की शुरुआत की थी जिसमें उन्होंने नेगेटिव रोल प्ले किया था इसके बाद शारुक ने डर, बाजीगर, अंजाम कई फिल्में की जिसके बाद उन्हें पहचान मिली और आज उन्हें बॉलिवुड का किंग खान कहा जाने लगा इस लिस्ट में संजे दत का नाम भी शामिल है इन्होंने भी बॉलिवुड इंडस्ट्री में कई ऐसी फिल्में की जिसमें हीरो नहीं बलके विल्ल का रोल भी निभाया ऐसी ही एक फिल्म का नाम है खलनायक इस फिल्म में संजे दद के किरदार ने लोगों के दिलों में ऐसी चाप छोड़ी कि लोग आज भी उनके इस रोल को याद करते हैं खलनायक के अलावा संजे ने जंग, अगनीपत और मुसाफिर जैसे फिल्मों में विलिन रोल ने सभी को हैरान कर दिया सैफली खान ने यू तो हर फिल्म में हीरो बनकर लोगों को अपने रोल का दिवाना बनाया है लेकिन 2006 में सैफली खान का नेगटिव रोल देखने को मिला था सैफ ने अपने ओम कारा फिल्म में लंगडा त्यागी का रोल करके दर्शकों को हैरान कर दिया पद्नावत फिल्म रनवीर सिंग के करियर में मील का पत्तर साबित हुई इस फिल्म में रनवीर सिंग ने हीरो नहीं बलके विलिन का रोल निभाया था